नमस्कार दोस्तों, ये क्यू टेस्ट स्पेशल है क्योंकि इस क्यू टेस्ट में हम आपके लिए लेकर के आए हैं 1857 के विद्रोह से संबंधित पूछे जाने वाले लगभग सभी सवाल जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये क्यू टेस्ट को अंत तक देखने से आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। फ़ायदा नंबर वन कि आपके दिमाग में एक रफली स्केच हो जाएगा कि 1857 के विद्रोह में आखिर हुआ क्या-क्या था, यदि आप एंड तक वीडियो को देखते हैं तो। फ़ायदा नंबर टू, यदि आपके एग्जाम में आगे चल के 1857 से संबंधित कोई क्वेश्चन पूछता है तो आपके दिमाग में एक पॉजिटिव थॉट जाएगा, एक पॉजिटिव थिंकिंग जाएगा कि आप 1857 को पढ़ कर गए हैं। तो आप अगर पॉजिटिव सोचने लग गए तो आप आंसर भी राइट देंगे। तो फ़ायदे बहुत हैं और हम कोशिश करते हैं कि 1857 के विद्रोह इसमें क्लियर हुआ, आगे चल के आपके सिलेबस के हिसाब से चैप्टर वाइज वीडियो को भी दिन में लेकर के आया करें, जिसको आप यदि एक बार ऐसे भी देख लेते हो थोड़ा सा कॉमन सेंस को प्रेजेंट टाइम में रखते हुए, तो आपके धीरे-धीरे आप में एक अच्छा अपने सिलेबस के प्रति तैयारी आ जाएगा, एक वेल कॉन्फिडेंस आप में आ जाएगा। तो हमारे इस क्यू टेस्ट को अंत तक ज़रूर देखिए और कोशिश करिए कि हम प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर दें। पहला सवाल, 1857 के विद्रोह से बिहार का कौन सा भाग अप्रभावित रहा? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2 पटना, जो कि प्रभावित नहीं था। क्वेश्चन नंबर 2, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में 1857 ki Kranti का केंद्र नहीं था? तो राजस्थान की राजधानी जयपुर, और जयपुर में इसका कोई केंद्र नहीं था। क्वेश्चन नंबर 3, अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? मुख्य कारण यही था और इसका विरोध करने सबसे पहले मंगल पांडे जी ने पहले आए थे। तो आपका इसका राइट आंसर होना चाहिए 1857 के पहले हुआ होगा तभी तो विद्रोह हुआ। तो थोड़ी सी टिपिकल आप आंसर सोच सकते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दिसंबर 1856 में ऐसा शामिल करा तो इसका विरोध मंगल पांडे जी ने, वही सेना में थे और अपना एक धीरे-धीरे छोटा-छोटा गुट बना करके इसका विरोध करना शुरू किए थे। क्वेश्चन नंबर 4, 1857 में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था?
क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं है। राइट आंसर है option number A Lord Canning. Question number five, निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र अठारह के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? हमें लगता है कि बहुत कम लोग इस वीडियो को एंड तक देख पाएंगे, क्योंकि मेरिट सभी का नहीं बनता, जो अंततः अंत तक प्रयास करते हैं उन्हीं का मेरिट बनता है। बीच में जो छोड़ कर जाएंगे तो एग्जाम भी उसको छोड़कर चला जाएगा, क्योंकि यहाँ हम आपसे बिल्कुल सीरियस इस वीडियो को बना रहे हैं। आप अगर देखते हो तो आपका कल्याण है, नहीं देखते हो तो फिर मेरा कुछ नहीं होने वाला है। राइट आंसर है option number B Chittor. Question number six, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में अंग्रेजों वे जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला था। ये वीर योद्धा थे। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी आउवा के ठाकुर कुशल सिंह टक्कर दिए थे वहां से। क्वेश्चन नंबर, और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस को फॉलो करता है, आपके लिए वीडियो लेकर के आता है, जिसे देख करके आप अपने आगामी एग्जाम को बहुत जल्दी से जल्दी फाइट करके सफलता प्राप्त कर सकते हैं। और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। धन्यवाद। क्वेश्चन नंबर सात, अठारह सौ सत्तावन के निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था? राइट आंसर है option number B Tatya Tope. Tatya Tope. Question number eight, Maharani Lakshmibai की समाधि कहाँ स्थित है? राइट आंसर है option number D Gwalior. Question number nine, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पामटैन नामक एक आदमी था जो ब्रिटिश के प्रधानमंत्री था। क्वेश्चन नंबर टेन, आधुनिक इतिहासकार जिसने 1857 के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था। राइट आंसर है option number C V D Savarkar. Question number eleven, 1857 के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? राइट आंसर है option number A Khan Bahadur. Question number बारह, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालिक कारण था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से किसने 1857 में अंग्रेजों से संघर्ष किया? राइट आंसर है option number C Saadat Khan. Question number चौदह, 1857 का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी। नहीं इनके पास कोई योजना था और न ही कोई संगठन था, इसका मुख्य वजह यही था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, लखनऊ में 1857 के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? राइट आंसर है option number C Hazrat Mahal. Question number सोलह, मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हैं? राइट आंसर है option number A Barrackpore. Question number सत्रह, 1857 का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम असफल हुआ क्योंकि? ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हो जाता है कि क्यों पास हुए क्यों फेल हुए, तो इनका असफलता का मुख्य कारण क्या था?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। भारतीय सिपाहियों में उद्देश्य की एकता की कमी थी, उसको ये नहीं पता था कि मेरा उद्देश्य क्या है, मेरा लक्ष्य क्या है। और ये जरूरी होता है आपके लिए भी अभी भी कि आपके लक्ष्य फिक्स होना चाहिए कि आप किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, आपको क्या बनना है। आप सीजनली फॉर्म डालते हो, आपका ये फिक्स नहीं होता है कि आप रेलवे में जाना चाहते हो कि पुलिस कांस्टेबल बनना चाहते हो कि बैंकिंग क्षेत्र में जाना चाहते हो कि कहीं और जाना चाहते हो कि हाई कोर्ट में जाना चाहते हो। तो आपका ये फिक्स होना चाहिए कि मुझे जब बनना है तब हमें एक कांस्टेबल बनना है, एक हमें पुलिस ऑफिसर बनना है, हमें एसएससी वर्कर बनना है, हमें क्या बनना है। ये जिस दिन आप फिक्स कर लिए तो समझ लो कि तीस परसेंट आप वहाँ सफल हो गए, बाकी आपके मेहनत करना होगा। तो ये फिक्स हमारे समझ से जो वीडियो देख रहे हैं उनके सत्तर परसेंट ऐसे दोस्त लोग होंगे जिनका ये उद्देश्य ही फिक्स नहीं है कि आप आ, क्या करना चाहते हैं, क्या तैयारी करते हैं। आपका जो फॉर्म आया डाल दिए, उसके पीछे भागते चले गए। दोस्तों सब अपने आप में समुंदर है। ये सबसे पहले फिक्स कीजिए कि आपको कांस्टेबल बनना है कि हेड कांस्टेबल बनना है कि एलडीसी में जाना है कि यूडीसी में जाना है कि कहाँ जाना है। तो ये फिक्स करते हुए आप हर साल ट्राई करें तो आने वाले एक दो सालों में आप ज़रूर सफल हो जाएंगे, ये निश्चित है। ये हमारी प्रैक्टिकल करा हुआ है और हमने ऐसा करा है और हमने सफलता भी प्राप्त करा है, इसलिए आपको हम बता रहे हैं कि फिक्स होना चाहिए आपका M. Okay, option number B क्या कह रहा है, प्रायः भारतीय राजाओं ने ब्रिटिश सरकार का साथ दिया। ऑप्शन नंबर सी, ब्रिटिश सिपाही कहीं अच्छे सज्जित तथा संगठित थे। उपयुक्त सभी मुख्य कारण था असफलता की। क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्न में से कौन इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेता था? राइट आंसर है option number D, Maulvi Liaquat Ali. Question number उन्नीस, मंगल पांडे सिपाही था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चौंतीसवीं नेटिव इन्फैंट्री का। क्वेश्चन नंबर बीस, मंगल पांडे हीरो रहे थे। निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? राइट आंसर है option number A, Maulvi Ahmadullah Shah. Question number twenty one, अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे क्योंकि?
ये भी बहुत दुख भरी दस्ता होता है यार। अपना आदमी जब अपने से गद्दारी करता है तो फिर आप उससे जीत नहीं सकते। फर्स्ट टाइम तो बिल्कुल हार जाओगे, वही हुआ था उस टाइम। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया था, उन्होंने पैसे के बदौलत अंग्रेजों ने उनको खरीद लिया था। क्वेश्चन नंबर बाईस, भारतीय भाषा में 1857 के विप्लव के कारणों पर लिखने वाला प्रथम भारतीय था। बहुत अच्छा सवाल है और वीडियो बनाने के लिए हमने बहुत मेहनत भी करा है जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। इसका राइट आंसर है option number A Syed Ahmad Khan. Question number तेईस, अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या कहाँ थी? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अवध से। क्वेश्चन नंबर चौबीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब और आलम बहादुर का खिताब दिया था? राइट आंसर है option number C Bakht, Bakht Khan. Okay, Bakht Khan को ऐसा उपाधि दिया था। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी गालिब। और एक सवाल आपसे, और आपको बता दें कि ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पार्ट फर्स्ट है, एक पार्ट और बनेगा। हमने लंबा नहीं लेकर के गए कि आप नहीं देख पाएंगे, तो एक पार्ट और बनाएंगे। अगर इस वीडियो का रिस्पांस अच्छा मिलता है तो उस पार्ट को हम बहुत जल्द आपके सामने ज़रूर लेकर के आएंगे। तो पहला सवाल है, नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए क्यू फॉर यू और इसका राइट आंसर, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए आप वैसे दोस्त लोगों के पास जो ऐसा पढ़ना पसंद करते हैं, जो अपने पढ़ाई के बदौलत कुछ करना चाहते हैं, उन तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं। और अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो हम इसके सेकंड पार्ट को आप तक ज़रूर लेकर के आएंगे, क्योंकि यह वीडियो बनाने में हमें लगभग आठ घंटा मेहनत करना पड़ा है। ओके, और आप और भी हमारे अनेकों वीडियो को देख सकते हैं, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।